नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel पर स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि वह कौन सी रेखा है जिसके हाथ में होने पर इंसान बहुत अधिक धनवान होता है। आमतौर पर किसी भी इंसान के हाथ में तीन रेखाएं अवश्य होती हैं। जैसा कि हम इस चित्र में देख रहे हैं, यह पहली रेखा, इसे हम हृदय रेखा कहते हैं। यह दूसरी रेखा, इसे हम मस्तिष्क रेखा कहते हैं और यह तीसरी रेखा, इसे हम जीवन रेखा कहते हैं। ये तीनों रेखाएं लगभग सभी लोगों के हाथों में देखने को मिलती हैं, परंतु कुछ लोगों के हाथों में एक और रेखा भी होती है जिसे dhan rekha या भाग्य रेखा कहते हैं। dhan rekha अलग-अलग प्रकार से हाथों में दिखाई देती है। dhan rekha को समझने के लिए हम कुछ चित्रों का सहारा लेंगे। इस चित्र में यह जो रेखा यहाँ से निकलकर सीधे ऊपर जा रही है, इसे हम भाग्य रेखा कहते हैं। कुछ लोगों के हाथों में भाग्य रेखा, यह जो हृदय रेखा है, हृदय रेखा से निकलती है और सीधे ऊपर की तरफ चली जाती है। ऊपर जाने के बाद कभी-कभी भाग्य रेखा पहली उंगली की तरफ मुड़ जाती है और कभी-कभी यह भाग्य रेखा दूसरी उंगली की तरफ मुड़ती है। तो इस तरह की भाग्य रेखा कुछ लोगों के हाथों में दिखाई देती है। कुछ लोगों के हाथों में भाग्य रेखा मस्तिष्क रेखा से निकलती है। जैसा कि हम इस चित्र में देख रहे हैं, यह मस्तिष्क रेखा है और यह जो रेखा यहाँ से निकलकर सीधे ऊपर जा रही है, यह भाग्य रेखा है। यहाँ पर भी भाग्य रेखा कभी-कभी यहाँ से मुड़कर पहली उंगली की तरफ आके समाप्त होती है और कभी-कभी भाग्य रेखा यहाँ से निकलकर यहाँ आते हुए दूसरी उंगली के नीचे आके समाप्त हो जाती है। तो इस तरह की भाग्य रेखा भी कुछ लोगों के हाथों में देखने को मिलती है। कुछ लोगों के हाथों में भाग्य रेखा यहाँ से निकलती है और सीधे ऊपर की तरफ जाते हुए यह या तो इस उंगली के पास में आके समाप्त होती है या यहाँ से मुड़कर पहली उंगली के नीचे आके समाप्त हो जाती है। इस तरह की भाग्य रेखा अक्सर लोगों के हाथ में दिखाई देती है। यह भाग्य रेखा यहाँ से लेकर यहाँ तक कहीं से भी शुरू हो सकती है। कुछ हाथों में यहाँ से शुरू होती है, कुछ हाथों में हम देखते हैं कि यहाँ से भी भाग्य रेखा शुरू होती है और सीधे ऊपर की तरफ चली जाती है और या तो पहली उंगली या तो दूसरी उंगली के नीचे आके समाप्त हो जाती है।
कुछ लोगों के हाथों में भाग्य रेखा यहाँ से निकलती है और सीधे ऊपर की तरफ जाते हुए यहाँ आती है और बीच वाली उंगली जो है यहाँ पर नीचे आके समाप्त होती है। और कभी-कभी यह भाग्य रेखा यहाँ से निकलती है, यहाँ तक आने के बाद में थोड़ी सी मुड़ जाती है और वह पहली उंगली के पास में यहाँ आके समाप्त हो जाती है। जितनी भी भाग्य रेखा होती हैं उनमें सबसे अच्छी इसी भाग्य रेखा को कहा जाता है। यदि इंसान के हाथ में यह भाग्य रेखा हो तो वह बहुत अधिक भाग्यशाली होता है। इसके अलावा कुछ भाग्य रेखा और भी होती हैं। कुछ लोगों के हाथों में भाग्य रेखा यहाँ से निकलकर सीधे ऊपर की तरफ बढ़ती हैं। कभी-कभी भाग्य रेखा जीवन रेखा के पास से निकलकर यहाँ से निकलकर सीधे ऊपर की तरफ जाती हैं और कभी-कभी भाग्य रेखा यहाँ से भी निकलती हैं और यहाँ से निकलकर सीधे ऊपर की तरफ चली जाती है। दोस्तों, भाग्य रेखा जिसके भी हाथ में हो उसे बहुत कम मेहनत करने पर ही बहुत अधिक धन की प्राप्ति होती है। जिस इंसान के हाथ में यह रेखा हो वह बहुत धनवान होता है। ऐसे इंसान के पास खुद की गाड़ी और खुद का घर भी होता है। ऐसे इंसान बहुत भाग्यशाली होते हैं। जिसके हाथ में यह रेखा होती है उसकी किस्मत हमेशा उसका साथ देती है। यहाँ पर एक बात और ध्यान देनी चाहिए कि हाथ में भाग्य रेखा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए। यदि भाग्य रेखा पतली हो तो बहुत अच्छा होता है। कुछ लोगों के हाथों में यह रेखा इतनी पतली होती है कि बहुत ध्यान से देखने के बाद ही समझ में आती है। आशा करते हैं आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इसे ज़रूर शेयर करें जिससे यह जानकारी और लोगों तक भी पहुंचे। धन्यवाद।